आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, अपना क्वेश्चन है study the following information to answer the given question. अपने को एक इनपुट दे रखा है, कुछ स्टेप्स दे रखी है एंड इसको सोल्व कर रखा है। सेम ऐसे ही नीचे अपने को एक क्वेश्चन पूछ रखा है और उसका आंसर करना है। तो अपना इनपुट है 46, 185, 310, 436, 96, 217 और 39। तो इसमें स्टेप फर्स्ट में क्या कर रखा है, जो इस इनपुट है इसमें सबसे बड़ा नंबर देख रहे हैं, तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, 436, देन 436 को सबसे पहले लिख लिया। उसके बाद में इस सीक्वेंस में सबसे छोटा नंबर ले रहे हैं, तो इस बचे हुए सीक्वेंस में सबसे छोटा नंबर कौन सा है, तो सबसे छोटा नंबर कौन सा है, 39 है, देन 39 ले ले रहे हैं, ठीक है। और बाकी सीक्वेंस क्या कर रहे हैं, एज इट इज लिख दे रहे हैं। अब थर्ड स्टेप में क्या कर रहे हैं, 436 के बाद कौन सा नंबर है जो स्मॉलेस्ट है, 436 से छोटा है। 436 से कौन सा छोटा नंबर है इतने इनपुट में, तो कौन छोटा है, 310, देन 310 लिख दे रहे हैं। फिर 39 से बड़ा नंबर देख रहे हैं, तो 39 से बड़ा नंबर इतने सीक्वेंस में कौन है, 46 है, तो 46 लिख रहे हैं। अगेन सेम स्टेप चल रही है। अब three four zero, three one zero से छोटा नंबर देख रहे हैं इस बचे हुए सीक्वेंस में, तो इसमें कौन है, 217 है। एंड फिर 46 से बड़ा नंबर देख रहे हैं तो वो क्या है, 96, एंड लास्ट में 185 आ जाएगा। तो सेम जो अरेंज में इसमें क्या किया हमने, सबसे बड़ा नंबर देखा, फिर सबसे स्मॉल नंबर देखा, अब बड़े नंबर से थोड़ा छोटा और स्मॉल नंबर से थोड़ा बड़ा नंबर लिया, और फिर ऐसे ही ये सीक्वेंस कंटिन्यू चला। तो सेम जो सेम जो इनपुट अपने ने इसमें अप्लाई किया है स्टेप्स, वो सेम स्टेप अपने को नीचे जो क्वेश्चन दे रखा है उसमें अप्लाई करनी है। तो अपना आगे का क्वेश्चन है, this is the final arrangement and step fifth is last step. If the following second step for the for an input, what will be fourth step. अपने को बोल रखा है कि अगर ये सेकेंड स्टेप है तो फोर्थ स्टेप क्या होगी। तो हम देख लेते हैं इसे। तो हम सेकेंड स्टेप लिख लेते हैं। तो स्टेप सेकेंड क्या है, 317 9 217 20 Two two six sixteen one one five. अब स्टेप थ्री क्या होगी, तो हम इसको देख लेते हैं कहाँ तक ये अरेंज है। 317 सबसे बड़ा नंबर है सीक्वेंस में, तो ये भी अरेंज है। उसके बाद में 9 सबसे छोटा नंबर है, तो ये भी अरेंज है। अब 317 से छोटा नंबर, तो 317 से छोटा नंबर इतने अरेंजमेंट में कौन सा है, 217 थोड़ी है, तो इसका मतलब यहाँ से ही अरेंज नहीं है, तो यहाँ से अरेंज करेंगे। तो इसके बाद में कौन सा नंबर आएगा, 226 आएगा, तो 226 लिख देंगे एंड बाकी अरेंजमेंट ऐसा का ऐसा रहेगा। तो 217 20 16 115। अब फोर्थ स्टेप करेंगे, तो स्टेप फोर क्या होगी, जहाँ तक हमने यहाँ तक हमने अरेंज कर दिया तो ये तो एज it ही जाएगा, 317 9 226। अब क्या करेंगे, 9 से बड़ा नंबर देखेंगे, तो इतने सीक्वेंस में 9 से बड़ा नंबर कौन है, 16 है। देन यहाँ पे क्या आएगा, 16, बाकी अरेंजमेंट ऐसा का ऐसा रहेगा। ओके, अब अपने से क्वेश्चन में क्या पूछा था, फोर्थ स्टेप कौन सी है, तो अपनी फोर्थ स्टेप क्या आ गई, ये अपनी फोर्थ स्टेप आ गई। तो हम देख लेंगे कौन से ऑप्शन में आ रही है ये, ठीक है। तो फर्स्ट क्या होना चाहिए, 317, फिर 9, फिर 226, बाद में क्या होना चाहिए था 16, लेकिन यहाँ पे क्या है 20, देन ये क्या हो जाएगा रॉन्ग। सेकंड में 317 9 226 16 217 20 115, यानी क्या हो रही है सेकेंड स्टेप, सेकंड जो ऑप्शन है वो फॉलो हो रहा है। थर्ड में 317 9 217 आ गया, तो ये रॉन्ग हो गया। 317 9 226 16, यहाँ पे क्या आ गया 115 आ गया, लेकिन आना क्या चाहिए था 217, तो ये भी रॉन्ग हो गया। तो अपना करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 2 अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।